हेलो एवरीवन, स्वागत है आपसे फिर आप सबका फिर से एक बार MentorJi क्लासेस में। हम लेके आ गए हैं आपके लिए फिर से एक नई क्लास। तो आई होप आप सब बढ़िया होंगे, सब मस्त होंगे। उसी एनर्जी और उसी मस्ती के साथ चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। देखते हैं आज की क्लास क्या होने वाली है, क्या इंटरेस्टिंग चीजें हम सीख सकते हैं और क्या इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो हमें मिस नहीं करनी। चलिएगा, जैसा कि आप सब जानते हैं कि लास्ट क्लास में हमने कुछ बातें बीपीटी के बारे में डिस्कस की कि कैसे आप बीपीटी थ्योरम के माध्यम से, ठीक है, यानी क्या बीपीटी होती है, क्या थ्योरम के पॉइंट्स होते हैं और कैसे आप उस थ्योरम को इस्तेमाल करके क्वेश्चंस कर सकते हैं। तो लास्ट एक्सरसाइज हमारी बीपीटी वाली थी जो हमने कंप्लीट की। अब देखो बीपीटी सिंपल थी, ठीक है, कुछ करना पड़ा, दो लाइन पैरेलल मिल रही हैं, उस कंप्लीट ट्राइंगल को उठा लो जिसके अंदर वो दोनों लाइन पैरेलल हैं, बीपीटी लगाओ, बीपीटी लगाने के बाद साइड के रेशियोज ले लो। अगर क्वेश्चन में ट्राइंगल दो है तो एक बार एक ट्राइंगल में बीपीटी, एक बार दूसरे ट्राइंगल में बीपीटी, उठाओ दोनों अलग-अलग ट्राइंगल्स को, इक्वेशन फर्स्ट सेकंड मानो, फ्रॉम फर्स्ट एंड सेकंड करो, भाई भाई वाली कहानी खेल जाओ, हो गया काम। तो बीपीटी जब हमने लास्ट क्लास में डिस्कस की तो बीपीटी में कोई नई चीज नहीं थी, कोई ऐसी बात नहीं थी, ठीक है। चलो आज की क्लास में हम डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। आज की जो क्लास होने वाली है वो होने वाली है Similarity of Triangles. देखो एनसीईआरटी की बुक सबके पास होगी, देखो बुक अपने साथ लेकर बैठे, ठीक है। हमारी एनसीईआरटी यहाँ खुली हुई है, आप सब भी उसी तरीके से एनसीईआरटी को लेके बैठे और जो इंपॉर्टेंट बातें बोर्ड्स के लिए बताई जा रही है उन्हें मार्क करते चले, पढ़ते चले, जरूरी है। देखो एनसीईआरटी में बोर्ड एग्जाम्स में एनसीईआरटी से बाहर कुछ नहीं देते, लेकिन जहां से देते हैं वो पता ही नहीं है, पढ़ा ही नहीं है कभी, तो पढ़ा नहीं है तो बताएं कहां से। तो बिड़ू आज से ऐसा नहीं करना है, ठीक है। आज से एक एक बात को पढ़ते चलना है, समझते चलना है, ठीक है। हमारे साथ जुड़ के देखते हैं, एक एक बात को समझने की कोशिश करते हैं। आज की क्लास होने वाली है किसके ऊपर, टॉपिक का नाम है Criteria for Similarity of Triangles। कि आप अगर ट्राइंगल्स को सिमिलर करना चाहते हैं, अगर किन्हीं दो ट्राइंगल्स को क्या करना चाहते हैं सिमिलर, तो आप किस किस Criteria के थ्रू, किस किस माध्यम से, किस किस तरीके से आप उन्हें सिमिलर कर सकते हैं। तो सिमिलर करने के लिए आपके कुछ Criteria बनाए गए हैं। चलो एक एक करके जरा पढ़ते हैं क्या Criteria बनाए गए हैं, क्या बात है ये हमसे कह रहा है, ठीक है। अरे मस्त, ऐसे मस्त क्लास खत्म कर देंगे थोड़ी देर में। चलो।
देखिएगा क्या कह रहे हैं, in the previous section we have started that two triangles are similar. Previous section में यानी पिछली एक्सरसाइज में हमने ये चीजें स्टार्ट की थी कि कैसे दो ट्राइंगल्स आपस में क्या हो सकते हैं, सिमिलर। ठीक है, पिछली क्लास में यही तो पढ़ा हमने, बीपीटी से पहले यही तो पढ़ा कि कैसे दो ट्राइंगल सिमिलर हो सकते हैं, तो कोई दिक्कत नहीं। फर्स्ट पार्ट कहता है their corresponding angles are equal. Similarity में हमने एक चीज पढ़ी कि उसके कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स क्या होने चाहिए, इक्वल। और मैंने वहीं आपको एक इंपॉर्टेंट बात भी बताई कि सिमिलर, अ, जो कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स होते हैं सिमिलैरिटी के अंदर, उसमें ये जरूरी नहीं है कि ए हमेशा, अ, कॉरस्पॉन्डिंग पी का ही हो। ठीक है, कॉरस्पॉन्डिंग कैसे भी हो सकते हैं, हो सकता है फॉर एग्जाम्पल के तौर पे हो सकता है ये दो ट्राइंगल्स बने हुए हैं लाइक एबीसी और ये पी, अ, एल जी। मान लो ये दो ट्राइंगल्स बने हुए हैं, ये दो ट्राइंगल्स बने हैं, एक एबीसी बना है और एक पीएलजी। तो मैंने आपको ये चीज पहले ही बता दी है, ए का कोरस्पॉन्डिंग जी भी हो सकता है, ऐसा कोई कंपलसरी नहीं है कि आमने सामने दिखाई देने वाले ही हमेशा कोरस्पॉन्डिंग हो। ठीक है, कोरस्पॉन्डिंग कहीं भी हो सकते हैं। तो पहली लाइन जो लिखी हुई है वो सिर्फ इतनी लिखी हुई है कि उनके कोरस्पॉन्डिंग एंगल्स क्या होने चाहिए, इक्वल, कोई दिक्कत नहीं। आगे कह रहा है their corresponding sides are in same ratio. अब ये दोनों बातें हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं, जिन्होंने पिछली क्लास नहीं देखी है, ठीक है, पहले एक बार जाके पिछली क्लास देख ले, आपको समझ आ जाएगा ये किन बातों के बारे में, अ, चर्चा हो रही है और ये क्या-क्या चीजें हैं। तो जिन्होंने भी पुरानी क्लास नहीं देखी है, पिछली क्लास नहीं देखी है, तो एक बार जरूर से पिछली क्लास देख कर आए। ठीक है, वैसे यहाँ पे उसने थोड़ा सा लिख के बताया हुआ है, बाकी आप देख सकते हैं। जो पहली कंडीशन है वो ये बता रहा है कि अगर एक ट्राइंगल एबीसी और डीईएफ हो तो कह रहा है इसे कहते हैं कि तीनों कोरस्पॉन्डिंग एंगल्स क्या हो गए, इक्वल। जैसे कहता क्या है, कह ये रहा है कि ए है, बी है और सी है। एबीसी एक ट्राइंगल है, उसने लिया ट्राइंगल एबीसी, एक ट्राइंगल लिया उसने डीईएफ। हम भी एक और ट्राइंगल ले लेते हैं, इसका नाम रख देते हैं डीईएफ। दो ट्राइंगल से एक एबीसी है, चलो दो ट्राइंगल से एक एबीसी है और एक डीईएफ। अब इन दोनों ट्राइंगल्स के अंदर कह रहा है एंगल ए किसके बराबर हो जाए, एंगल डी के। हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। ये वाला एंगल ए किसके बराबर हो जाए, एंगल डी के, कोई दिक्कत नहीं है, हो सकता है। कोरस्पॉन्डिंग हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है जी, क्यों नहीं हो सकता, कोई भी किसी का भी कोरस्पॉन्डिंग हो सकता है, कोरस्पॉन्डिंग होने में ऐसी कोई बात नहीं है। एंगल बी किसके बराबर होना चाहिए, एंगल ई के। यानी ये नेक्स्ट उसने कहा कि एंगल बी किसके बराबर होना चाहिए, एंगल ई के। एक बात उसने ये कही, कोई दिक्कत नहीं। फिर कह रहा है एंगल सी बराबर होना चाहिए एंगल एफ के, कोई दिक्कत नहीं है। ये रहा एंगल सी, ये रहा एंगल एफ। तो क्वेश्चन में कहा है एंगल सी किसके बराबर होना चाहिए, एंगल एफ के।
ये तीन बातें क्वेश्चन में दी हुई हैं, यानी कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स इक्वल होने का मतलब है कि एक एंगल दूसरे ट्रायंगल के किसी एक एंगल का इक्वल हो जाए, दूसरा दूसरे के इक्वल हो जाए और तीसरा तीसरे के। तभी हम कहते हैं कि उस दोनों ट्रायंगल्स के अंदर, उन दोनों ट्रायंगल्स के अंदर आपके एंगल्स क्या हैं, इक्वल है। इसी तरीके से हम कह सकते हैं कि ट्रायंगल्स के अंदर एंगल्स क्या हो जाते हैं, इक्वल हो जाते हैं। फिर कह रहा है ए बी, हाँ ठीक है, ये कह रहा था ना कॉरस्पॉन्डिंग साइड सेम रेशियो में होनी चाहिए, तो उसने लेके बताया है कि कॉरस्पॉन्डिंग साइड, अ, का रेशियो सेम होने का मतलब है ए बी साइड का रेशियो किसके साथ, डी के साथ। ये रही ए बी, ये रही डी ई, तो क्वेश्चन में कह रहा है ए बी साइड का रेशियो किसके साथ हो सकता है, डी ई के साथ हो सकता है। रेशियो सेम होने का मतलब है बी सी साइड का रेशियो किसके साथ, आ, बी सी वाली साइड का रेशियो, चलिए ये रहा, बीसी वाली साइड का रेशियो किसके ब-, अ, सेम हो सकता है, अगर बीसी की बात करें तो ईएफ कह रहा होगा, ठीक है। और कह रहा है सीए वाली साइड का रेशियो एफडी के बराबर, तो सीए वाली अगर साइड की बात करेंगे तो उसका रेशियो एफडी के साथ लिया है। मैं आपको दिखा देता हूं जरा एक सेकंड बस। चलो क्या कह रहा है क्वेश्चन समझा देते हैं। कह रहा है ये रही ए बी, ये रही ए बी, ये रही ए बी, इस वाली साइड का रेशियो उसने लिया डीई के साथ, कोई दिक्कत नहीं है। इन दोनों साइड का रेशियो ले लिया, कोई दिक्कत नहीं है। फिर उसने एसी साइड का रेशियो इस वाली साइड का रेशियो इसके साथ लिया, कोई दिक्कत नहीं है। एसी का रेशियो डीएफ के साथ ले लिया। उसी तरीके से उसने इस बीसी साइड का रेशियो ईएफ के साथ लिया है, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। तो उसने क्या करा, एक एक साइड का रेशियो एक एक साइड के साथ ले लिया। इसी को कहते हैं corresponding sides are in same ratio. जब ट्राइंगल्स के अंदर, दो ट्राइंगल्स के अंदर उनकी कोरस्पॉन्डिंग साइड्स का जो रेशियो होता है, ठीक है, वो इक्वल हो जाता है, तो कहा जाता है कि उनका कोरस्पॉन्डिंग रेशियो क्या हो गए, सेम हो गए। इतनी बातें उसने बताई। ये वैसे जनरली आपने पहले भी चीजें थोड़ी सी पढ़ ली है, ठीक है, इतनी खास बात तो उसने अभी तक कुछ नहीं बताई। चलिएगा, ये चीजें पढ़ ली हैं तो ये हटा देते हैं। चलिए देखिए, उसने यहाँ ब्रैकेट में लिख के कुछ बातें लिखी हुई हैं, ये आपको पढ़नी है, जरूर पढ़नी है। एक बार रीड करके देखते हैं क्या लिखा हुआ है। It must be noted that as done in the case of congruency of two triangles, the similarity of two triangles should also be expressed symbolically. Symbolically, आजा मेरे बुलबुल तेरो ही सहारा। देखो क्या कह रहा है, यहां से ये लिख दी, बेहतरीन बात ये लिखी हुई है कि जैसे आप कॉन्ग्रुएंसी में दो ट्राइंगल्स कॉन्ग्रुएंट करते थे तो आप कैसे लिखते थे कि भैया हम लिखते थे अगर दो ट्राइंगल्स हमें कॉन्ग्रुएंट लिखने हैं, मान लो एक ट्राइंगल ए बी सी है, हमें लिखना है कि वो कॉन्ग्रुएंट है किसके, ट्राइंगल डी ई एफ के, ऐसे ही लिखते थे। इस साइन का मतलब होता था कि ये आपस में क्या हो गए, कॉन्ग्रुएंट, दोनों ट्राइंगल आपस में क्या हो गए, कॉन्ग्रुएंट। इसी साइन का मतलब होता था कि दोनों ट्राइंगल्स आपस में क्या है, कॉन्ग्रुएंट है। तो ऐसे ही कह रहा है कि अगर आपको दो ट्राइंगल सिमिलर करने हैं तो इसका भी कोई साइन होना चाहिए। भाई बिल्कुल होना चाहिए, जब कॉन्ग्रुएंसी का साइन है, कॉन्ग्रुएंसी किसी एक चीज को रिप्रेजेंट कर रही है, उसका कोई सिंबल है, तो कह रहा है इसका भी सिंबल होना चाहिए। भाई बिल्कुल होना चाहिए, क्यों नहीं होना चाहिए। तो उसने कहा जो इसका सिमिलर रहे, अ, सिंबल रहेगा सिमिलैरिटी का, वो ये रहेगा, यानी यहां पर ये वाला सिंबल रिप्रेजेंट करेगा किसको, सिमिलैरिटी को। कि यानी यहां पे कहा, कहा जा सकता है कि अगर इस तरीके का सिंबल बनता है तो कहा जा सकता है कि एबीसी जो है वो एक्चुअल में कॉन्ग्रुएंट है किसकी, डीईएफ की। तो एबीसी कॉन्ग्रुएंट है डीईएफ की, ऐसा कहा जा सकता है जी, बिल्कुल कहा जा सकता है। चलिए आगे चलते हैं। फिर उसने कुछ बातें दी हुई हैं, फिर कुछ चीजें दी हुई हैं, चलिए हम थोड़ा सा इस पे फिर आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्या दिया हुआ है। आपको दिया हुआ है यहां से मेन कहानी शुरू होती है, यहां से थ्योरम 6.3। किसकी बात करें, थ्योरम 6.3 पढ़ते हैं जरा क्या कह रही है थ्योरम 6.3। कह रही है if in two triangles corresponding angles are equal, corresponding angles are equal, then their corresponding sides are in same ratio, hence the two triangles are similar. अगर किसी एक ट्रायंगल के अंदर उसके कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स इक्वल होते हैं तो हम कह सकते हैं उनकी कॉरस्पॉन्डिंग साइड्स का जो रेशियो है वो भी सेम है, और अगर हम ऐसा कह सकते हैं तो हम कह सकते हैं कि वो दोनों ट्रायंगल्स आपस में क्या है, सिमिलर है, बिल्कुल कहा जा सकता है। अब इसी थ्योरम को 6.3 को, ठीक है, आप पढ़ सकते हैं, अ, यहां से पढ़ सकते हैं। This criteria is referred to the A A A criteria for similarity of two triangles. हम जरा एक्सप्लेन कर देते हैं कि वो कहना क्या चाहते हैं। थ्योरम 6.3 आपसे क्या कह रही है, जरा इसे एक्सप्लेन कर देते हैं। यहां से स्टार्ट होती है आपकी Criteria. पहला Criteria जो आपको दिया हुआ है थ्योरम 6.6 में वो है ए ए ए। ए ए ए का मतलब है एंगल एंगल एंगल।
इसी का एक और भी नाम है, मैं आपको बता दूं, एंगल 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 को एक और नाम से भी जाना जाता है जिसे हम खाली ए ए कहते हैं, एंगल एंगल बिल्कुल कहा जा सकता है। चलो जी, कैसे कहा जा सकता है समझ लेते हैं। ये दोनों एक ही प्रॉपर्टी के नाम है, चाहे तो आप इसका नाम ट्रिपल ए कह सकते हो, एंगल एंगल एंगल, चाहे आप कह सकते हो डबल ए, क्या ए ए, या तो आप ए ए ए कह सकते हो या कह सकते हो बाई ए ए, दोनों एक ही है। एक ही क्यों होते हैं, क्यों नहीं होते, ये सारी चीजें हम डिस्कस करेंगे, उसमें आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। सपोज देखो, ये एक ट्राइंगल है ए बी सी, एक और ट्राइंगल लिया हमने डी ई एफ। हमने दो ट्राइंगल्स ले लिए, एक ए बी सी लिया और एक ट्राइंगल क्या ले लिया, डी ई एफ। अगर हमने दो ट्राइंगल्स लिए तो चलो बात करते हैं। थ्योरम 6.3 क्या कह रही है, उनके एंगल्स इक्वल है, उनके कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स क्या है, इक्वल। तो मतलब अगर इसमें एंगल ए एंगल डी के बराबर हो जाता है, ठीक है, आ, और क्या कहता है फिर, फिर कह रहे हैं एंगल बी एंगल ई के बराबर हो जाता है, अगर यही कह रही है। फिर वो क्या कहता है, एंगल सी एंगल एफ के बराबर हो जाए अगर, तो कहा जा सकता है बाई ए ए ए सिमिलैरिटी, ऐसा होने पर, यानी अगर तीनों एंगल्स दो, आ, दो ट्राइंगल्स हैं उनके अंदर के तीनों एंगल्स आपस में इक्वल हो जाते हैं तो कहा जा सकता है भाई A A similarity triangle A B C जो है वो आपका सिमिलर है ट्राइंगल डी ई एफ का, यानी A B C triangle similar हो जाएगा किसका, डी ई एफ का। तो ये कहा जा सकता है, और ये जब भी कहा जा सकता है जब किसी भी एंगल, अ, किसी भी ट्राइंगल्स के अंदर तीनों एंगल्स आपस में क्या हो जाए, सेम इक्वल हो जाए, तब कहा जा सकता है। क्यों बिड़ू लोग, हाँ कहा जा सकता है या नहीं? तो पहला Criteria याद रखना है, पहला Criteria क्या है, ए ए, या कह सकते हो ट्रिपल ए। यानी अगर किसी ट्राइंगल के अंदर दो एंगल्स भी इक्वल है, ठीक है, तो आप बाई ए ए सिमिलैरिटी उस, उन दोनों ट्राइंगल्स को सिमिलर कह सकते हो। दो एंगल से भी हो सकता है, तीन एंगल से भी हो सकता है, लेकिन बात क्या है, अगर हमारा काम दो एंगल से पूरा हो रहा है तो हम तीन क्यों लें, ठीक है। तो कहने का मतलब है कि अगर आपके दो एंगल से पहले ही आपके दोनों ट्राइंगल सिमिलर हो जाए तो तीसरा क्यों ही लेना, अगर दिया भी है तो छोड़ो ना यार, ठीक है। तो जब भाई जब घी सीधी उंगली से निकल रहा है तो काहे टेढ़ी करनी, जबरदस्ती की थोड़ी करना है। चलो, तो इतनी बातों को ध्यान रखने का है।
ठीक है, इतनी बातों को आप ध्यान रखेंगे कि कैसे ट्राइंगल सिमिलर हो सकते हैं। तो एक अगर आप दो ट्राइंगल्स को सिमिलर करना चाहते हो तो आपको चाहिए दो एंगल्स इक्वल, उनके दो एंगल्स क्या चाहिए, इक्वल। तो उन दोनों एंगल्स को इक्वल लेना पड़ेगा आपको, ठीक है। ये तो वैसे हमने सेल्फी पोज दे दिया क्या, चलो कोई बात नहीं। और इसी का नाम क्या दिया हुआ है, थ्योरम 6.3। इसी का नाम क्या दिया हुआ है, थ्योरम 6.3। यानी थ्योरम 6.3 आपको बता रही है कि अगर दो एंगल्स आपके इक्वल है तो आप दोनों ट्रायंगल्स को क्या ले सकते हो, सिमिलर ले सकते हो। ले लेंगे आगे चल के। ये बहुत अच्छे से ध्यान रखना कि हम सिमिलर कितने तरीकों से कर सकते हैं। पहला तरीका पढ़ा दिए हम दो ट्रायंगल्स को सिमिलर करने का, ध्यान में रख के चलना है। चलिएगा आगे बढ़ते हैं जरा, ये इसी के बारे में सारी चर्चा होंगी यहाँ पे सारी। थ्योरम 6.4 निकल गई क्या? हाँ ये रही। चलो थ्योरम 6.4, थ्योरम 6.4 कह सकते हो या फिर कह सकते हो सेकंड टाइप जिनसे आप दो ट्रायंगल्स को क्या कर सकते हो, सिमिलर। सेकंड टाइप जिससे आप दो ट्रायंगल्स को क्या कर सकते हो आपस में सिमिलर। अरे हम तो बस तरीका सीख रहे हैं, अगर कोई भी काम आप लाइफ में करना चाहते हो तो तरीका आना चाहिए ना। तो हम अगर आगे चल के ट्रायंगल्स को सिमिलर करना चाहते हैं तो हमें ये तरीके पता होने चाहिए ना, कितने तरीकों से कर सकते हैं, ठीक है, ऐसे ही थोड़ी काम होगा। चलो कह रहा है if in two triangle sides of one triangle are proportional to the side of other triangle then their corresponding angles are equal. यहां पे दो बातें कही उसने, कह रहा है कि अगर दो ट्राइंगल्स का रेशियो सेम हो जाए और एक एंगल इक्वल हो जाए, दो ट्राइंगल्स का रेशियो सेम हो जाए और एक एंगल क्या हो जाए, इक्वल। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है आप देख सकते हो, ठीक है, ओके, अबे तू पहले आ जा, चलो चलो, जैसा कि आप देख सकते हो एक ट्राइंगल एबीसी लिया, एक लिया उसने डीईएफ, दो ट्राइंगल्स लिए। अ, वैसे इसका नाम आपको बता दूं, दो साइड और एक एंगल की बात कर रहा है, ठीक है, या नहीं सारी साइड्स की कर रहा है क्या? If two triangle sides of one triangle are proportional to the sides of other triangles then their corresponding angles, हाँ साइड्स की कर रहा है सारी। यानी क्वेश्चन में आपको जो सेकंड है वो होती है एस एस एस, यानी side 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 का मतलब है कि यहां तीनों क्या लेनी है हमें, साइड्स, यानी हमें ट्राइंगल्स के अंदर तीनों क्या चाहिए, साइड्स चाहिए। अगर तीनों साइड्स चाहिए तो तीनों होनी चाहिए, किसी एक में भी कमी ना हो। ये ए बी सी, ये डी मिला लेते हैं, ये ई और ये एफ, और हम बात कर रहे हैं ABC and triangle DEF की। अगर हम इन दोनों ट्राइंगल्स की बात करें, अगर हम इन दोनों ट्राइंगल्स की बात करें तो दोनों ट्राइंगल्स में तीनों क्या चाहिए, साइड, यानी तीनों साइड का रेशियो इक्वल होना चाहिए। तो तीनों साइड का रेशियो इक्वल होने का मतलब है, हमने मान लिया सपोज इस साइड ए बी का रेशियो डीई साइड के इक्वल हो जाए, ए बी का ratio A B upon DE का रेशियो, तीनों साइड्स का रेशियो चाहिए, इक्वल हो जाए ए बी अपॉन डीई का ratio B C upon E F के रेशियो के, बिल्कुल, और फिर वो इक्वल हो जाए तीसरे रेशियो के, तीसरे रेशियो के इक्वल हो जाए ए सी और डी एफ, यानी तीसरा ए सी और डी एफ। यानी अगर आप देखो इन दोनों ट्राइंगल्स में तीनों रेशियो इक्वल हो गए, एक साइड, दूसरी साइड का रेशियो, तीसरी साइड का रेशियो। तो मैं कह सकता हूँ एस एस एस, क्योंकि हमने ट्राइंगल की तीनों साइड का रेशियो लिया है और वही एस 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 तो होती है कि तीनों क्या हो, साइड्स हो। तो ये देखो ये भी एक साइड का रेशियो है, ये भी एक साइड है और ये भी एक साइड है। तो अगर ये तीनों ही साइड्स हैं तो मैं कह सकता हूँ इस बात को by S S S, by S S S similarity, by S S S similarity triangle ABC जो है वो सिमिलर है ट्राइंगल डीईएफ के। तो यानी ये कहा जा सकता है कि ये दोनों ट्राइंगल्स आपस में क्या हो जाएँगे, सिमिलर। यानी यहाँ हमने दो प्रॉपर्टी पढ़ ली, यहाँ तक हमने कितनी सिमिलैरिटी पढ़ ली, दो। या तो आप ए ए से कर सकते हो या AAA, क्या एक ही होती है वो दोनों, कि अगर किसी भी ट्राइ-, दो ट्राइंगल्स के अंदर उनके दो एंगल्स आपस में इक्वल हो जाते हैं तो आप उन्हें कह सकते हो सिमिलर है। लेकिन अगर दो ट्राइंगल्स के अंदर उनकी तीनों साइड, सॉरी, अगर दो ट्राइंगल्स के अंदर उनकी तीनों साइड का रेशियो भी सेम हो जाता है तब भी आप कह सकते हो कि वो दोनों ट्राइंगल्स आपस में क्या है, सिमिलर। तो यानी हमने यहाँ तक सिमिलैरिटी के कितने तरीके पढ़ लिए, दो तरीके पढ़ लिए। चलो अब सिमिलैरिटी का एक और तरीका होता है तीसरा। तीसरा तरीका जिसका नाम है एस ए एस। ये रहा थ्योरम 6.5। थ्योरम 6.5 कहती है कि एक और तरीका है जिससे आप सिमिलर कर सकते हो, जिसे कहते हैं एस ए एस। एस का मतलब साइड, ए का मतलब एंगल, और फिर से एस आ रहा है तो उसका मतलब साइड, यानी दो साइड्स का रेशियो और एक एंगल इक्वल चाहिए। भाई यही तो कहना चाह रहा है वो, यही तो कह रहा है कि दो क्या चाहिए, साइड्स, एक क्या चाहिए, एंगल। यानी अगर दो साइड का रेशियो और एक एंगल मिल जाते हैं तब भी हम कह सकते हैं कि वो आपस में क्या है, सिमिलर। अरे कह सकते हो या नहीं?
ये मत कहना नहीं कहा जा सकता, बिल्कुल कहा जाएगा, ठीक है। इसी, इसी तरीके से तो सिमिलर करने हैं आगे चल के, देख लो आगे चल के नहीं हुआ। देखो हम तो बता रहे हैं, लड़का हो या लड़की, आगे चल के बहुत परेशानियाँ हैं, तो समझ लो यहीं पे, ठीक है, यहीं से चीजें समझ लो सारी। तो S A S, side angle side, तो साइड एंगल साइड में कैसे हो सकता है? मान लो आपने दो ट्राइंगल्स लिए, दो ट्राइंगल्स आपको दिए क्वेश्चन में ए बी सी, एक ट्राइंगल आपको क्वेश्चन में दिया डी ई एफ, आपको दो ट्राइंगल्स दिए, एक ए बी सी दिया और एक दिया आपको डी ई एफ। अगर इन दोनों ट्राइंगल्स के अंदर मैं बात करूँ तो हमें क्या चाहिए, दो साइड का रेशियो और एक एंगल। जैसे आप यहाँ देख सकते हो, यहाँ आपको दिखाया हुआ है, ठीक है, ये ले रखे हैं उसने, और यहाँ पे नीचे सॉल्यूशन यहाँ आया ना, वो तो उसने पता नहीं क्या करा हुआ है। तो यहाँ देखोगे तो आपने उसने सारी चीजें ले रखी है, ठीक है, छोड़ो इसे, गोली मारते हैं। चलो हम बात करते हैं दो साइड्स का रेशियो हो और एक कोरस्पॉन्डिंग एंगल। तो चलो भैया देख लेते हैं जरा दो साइड का रेशियो कैसे। ए बी साइड का रेशियो किसके साथ मिल जाए, अगर हमें इसके साथ मिल जाए भैया, दो साइड का रेशियो इक्वल चाहिए, तो हो सकता है ए बी साइड का रेशियो किसके रेशियो के साथ हो जाए, डीई के साथ हो जाए, बिल्कुल हो सकता है भाई। और क्या हो सकता है, एसी साइड का रेशियो कौन सी के साथ हो जाए, डीएफ साइड के साथ हो जाए, बिल्कुल हो। एसी साइड का रेशियो डीएफ साइड के साथ हो जाए, तो मिल गया हमें दो साइड का रेशियो। अगर दो साइड के रेशियो के साथ साथ हमें एक एंगल भी मिल जाए, अब यहाँ बड़ी कंफ्यूजन होती है बच्चों को, सबसे ज्यादा ध्यान देने वाली बात यहाँ है, हमारे पास एंगल कितने हैं, तीन, ए बी सी है और उधर डी ई एफ। हमें एंगल लेना कौन सा है, याद रखना एस ए एस के अंदर बहुत खास बात होती है, अगर आपने इन दोनों साइड का रेशियो लिया है, इसका इसका, तो हमें एंगल हमेशा इन साइड के बीच वालों को ही लेना है, तभी एस ए एस वर्क करेगी। आप एंगल कोई सा भी नहीं ले सकते, अपनी मर्जी थोड़ी चल रही है, है? क्या क्या कहना चाह रहे हो, घर का है, घर का राज है, ठीक है, घर का राज नहीं है, हम बता रहे हैं, अपनी मर्जी से नहीं होगा बिड़ू, पहले ही बताए दे रहे हैं। तो ध्यान रखिएगा, जो साइड्स के रेशो ले रहे हो उनके बीच में जो अड़ेगा उसी की कहानी बजानी है। तो बीच में कौन आ रहा था, यहाँ इधर आ रहा था एंगल ए और इधर आ रहा था एंगल डी, तो फिक्स है एंगल ए और एंगल डी ही होना चाहिए। अब आप में से आधे लोग सोच रहे होंगे कि क्या ये फिक्स हो गया, मतलब कहने का मतलब है कि हर क्वेश्चन में एंगल ए और एंगल डी लेने हैं क्या। चलो पहले इस बात को लिख देते हैं, दो साइड का रेशियो हो गया और एक एंगल हो गया, तो बाई एस ए एस सिमिलैरिटी।
हम एस एस सिमिलैरिटी लगा सकते हैं और कह सकते हैं कि ट्राइंगल एबीसी जो है वो सिमिलर है किसका, ट्राइंगल डीईएफ का। तो यानी कहा जा सकता है कि दोनों ट्राइंगल्स आपस में क्या हो गए हैं, सिमिलर। तो बिल्कुल कहा जा सकता है दोनों ट्राइंगल्स आपस में सिमिलर हो गए हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, सिमिलर हो ही सकते हैं। अब बात क्या है, आप कहोगे ऐसे तो भैया हर बार, ऐसे तो जी हर बार, ऐसे कौन, हम, ऐसे तो आप जी कह रहे हो, जैसे आप कह रहे हो हर बार एंगल ए और एंगल डी ही आएगा। अरे बुड़बक, नहीं रे नहीं, खुद सोचो बुड़बक, डिपेंड करेगा साइड्स पर। हमने साइड ए बी और ये लिए, हम अगर कोई और सी साइड ले लेते, जैसे सपोज करो ए बी तो ली ही ली हमने, चलो ए बी तो ली हमने, ए बी का रेशो किसके साथ लिया, डी ई के साथ, लेकिन जो दूसरी साइड का रेशो है वो क्वेश्चन में हमें ए सी ना दे के बी सी दे दे, ए सी ना दे के क्या दे दे, बी सी, और उधर डी एफ ना दे के ई एफ दे दे, तो यानी ए बी अपॉन डी ई का रेशो किसके साथ दे दे, ओके, किसके साथ दे दे, B C upon E F के साथ देते। अब यहां बेटर अलग हो गया। अगर हमें ये दोनों साइड का रेशियो इक्वल, भाई हमें तो दो साइड का चाहिए, कोई सी भी दो साइड दे, ऐसे थोड़े ही है हमने कि जिद कर लेनी है, नहीं नहीं यही वाली साइड चाहिए है, जिद पे नहीं है, कोई भी साइड दे दे, ठीक है। तो कोई भी अगर आपको दो साइड दे दे, तो अब देखो, अब जो बीच में एंगल आ रहा है, बीच में फंस रहा है, कौन फंस रहा है बीच में, किसी को फंसने नहीं देना है। इस बार बीच में कौन फंसा, बी, क्योंकि एक साइड ये दे दी और एक साइड ये दे दी, और इधर कौन फंसा, ई। इस केस में आपको क्या लेना पड़ेगा, एंगल बी किसके बराबर होना चाहिए, एंगल ई के। तब आप कह सकते हो कि मैं क्या लगा सकता हूं, एस ए एस सिमिलैरिटी लगा सकता हूं। ऐसे ही नहीं है कि कभी वो लगा दी, जब इच्छा चाही जब लगा दी, नहीं, डिपेंड करेगा क्वेश्चन में एंगल्स पर, ठीक है। तो एस ए एस सिमिलैरिटी लगा सकता हूं और कह सकता हूं ट्राइंगल ए बी सी जो है वो सिमिलर है किसके, ट्राइंगल डी ई एफ के। अब कहा जा सकता है ए बी सी जो है वो डी ई एफ का क्या है, सिमिलर। तो समझ आई बात, यानी आपको कौन सी दोनों साइड लेनी है। अब यही तीन तरीके होते हैं किन्हीं भी दो ट्राइंगल्स को क्या करने के, सिमिलर। तो याद रखना आपको तीनों तरीके पता होने चाहिए। अगर हम दो ट्राइंगल्स को सिमिलर करना चाहते हैं, ठीक है, अगर हम दो ट्राइंगल्स को सिमिलर करना चाहते हैं, अगर हम दो ट्राइंगल्स को सिमिलर करना चाहते हैं तो पहला तरीका या तो उन दोनों के बीच में, अ, उन दोनों ट्राइंगल्स में कोई दो एंगल इक्वल हो जाए तो हम ए ए लगा लेंगे, ठीक है। अगर दो एंगल इक्वल नहीं है तो तीनों साइड्स का रेशियो इक्वल हो जाए, ठीक है, जैसे तीनों साइड्स का रेशियो इक्वल हो जाएगा तो आप क्या लगा सकते हैं, हम एस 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 लगा लेंगे। अगर तीनों साइड का रेशियो भी इक्वल नहीं है तो दो साइड और एक एंगल मिलने पे भी हम उन्हें सिमिलर कर सकते हैं, क्या प्रॉपर्टी लगाकर, एस ए एस। तो कौन सी सिमिलैरिटी लगाकर, एस ए एस। तो हमने तीन तरीके की सिमिलैरिटी पढ़ी, उंगलियों पर होनी चाहिए। ए ए पढ़ी।
S S S S A S, तीन ही तो पढ़नी है यार। वो तो पिछले साल कॉन्ग्रुएंसी में भी थी, बस पिछले साल कॉन्ग्रुएंसी थी और इस साल क्या हो गई, सिमिलैरिटी। पिछले साल दो एंगल्स इक्वल थे, इक्वल लेने थे, साइड्स भी इक्वल लेनी थी, इस बार एंगल तो इक्वल है ही है, बस रेशो लेने हैं, ठीक है। साइड्स की जगह क्या आ गए, रेशो। तो आई होप आप सबको समझ आया होगा, ठीक है। हमने अपनी तरफ से देखो कोशिश की है आपको बेस्ट देने की, ठीक है। तो आप सबको समझ आया होगा और इन्हें एक बार जरूर पढ़ना, नेक्स्ट क्लास करने से पहले इसको जरूर एक बार पढ़ के आना, ठीक है। फिर मिलेंगे अगली क्लास में, ठीक है। फिर बातें करेंगे कुछ ऐसी ही, कुछ बेहतरीन बातें, फिर आपको समझाएंगे क्या चीजें जरूरी हैं और क्या नहीं। तब तक के लिए जुड़े रहिएगा, ठीक है। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे, क्लास अच्छी लगे तो शेयर भी जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। धन्यवाद।